हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी हेल्थ का ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट वैकेंसी आज आपके लिए लेकर आए हैं। अकाउंट्स और फाइनेंस की वैकेंसी आई हुई है पीएसयू कंपनी में, गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो आइए चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ और देखते हैं कौन सी वैकेंसी आई हुई है। तो देख सकते हैं यहाँ पर N L C India limited में एक वैकेंसी आई हुई है, जो कि नवरत्न कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पीएसयू कंपनी है। इसमें वैकेंसी आई हुई है। इसमें काफ़ी वैकेंसी है, इंजीनियरिंग की काफ़ी वैकेंसी आई हुई है, लेकिन हम लोग मेनली यहाँ पर सिर्फ अकाउंट्स और फाइनेंस की वैकेंसी की बात करते हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं। तो देख लेते हैं, फाइनेंस डिसिप्लिन में वैकेंसी आई हुई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर फोर्टीन है, और बाद में इन्होंने कैटेगरी वाइज भी दिया हुआ है बाइफर्केशन की कौन सी कास्ट के हिसाब से कित कौन कितनी वैकेंसी आई हुई है, तो वो एक बार देख लेते हैं। एजुकेशन Qualification देख लेते हैं, इसमें क्या मांगा गया है। तो इसमें बोला गया है कि आपके पास सीए की डिग्री होनी चाहिए, आई सी डब्ल्यू ए की डिग्री होनी चाहिए, या फिर आपके पास एमबीए की डिग्री होनी चाहिए टू इयर्स वाली, और फाइनेंस में आपका स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। तो ये आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल है। और साथ में ये बोला गया है कि जो अनरिजर्व्ड और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स हैं उनके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए एमबीए में कम से कम, और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए S C S T candidates के लिए जो के लिए जो तो ये मार्क्स वाली कंडीशन है सिर्फ एमबीए वालों के लिए एप्लीकेबल होगी। सीए और सीएमए कैंडिडेट्स के लिए पास परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है। आगे इन्होंने एमबीए के बारे में लिखा है कि एमबीए में सिर्फ वही लोग भर सकते हैं जिनके फाइनेंस में स्पेशलाइजेशन है, और यदि आप लोग की मार्कशीट में फाइनेंस स्पेशलाइजेशन को इंडिकेट नहीं किया गया है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे प्रूफ देना पड़ेगा कि आपने फाइनेंस में स्पेशलाइजेशन किया हुआ है। आइए देख लेते हैं एज लिमिट। तो एज लिमिट यहाँ पर थर्टी ईयर्स रहने वाली है जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए, ओबीसी के लिए थर्टी थ्री है और एस सी एस टी वालों के लिए थर्टी फाइव ईयर्स रहने वाली है। आगे इसमें इन्होंने लिखा हुआ है कि आपका पे स्केल क्या रहेगा। तो जो इनिशियल पे स्केल रहेगा आपकी ज्वाइनिंग के वन ईयर तक वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से लेके सिक्सटी थाउजेंड रहेगा, क्योंकि आपका ट्रेनिंग पीरियड वहाँ पर चलेगा। और उसके बाद आपका जो रिक्रूटमेंट होगा वो ई थ्री लेवल पे होगा, तो वहाँ पर जो बेसिक पे स्केल रहता है वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ से लेके one lakh eighty thousand rupees रहने वाला है। तो एक अच्छा बेसिक पे स्केल है, बहुत ही बेहतरीन माना जाता है ये पी एस यू में। प्लेस ऑफ पोस्टिंग में लिखा हुआ है कि आपको किसी भी एरिया में वहाँ पर पोस्टिंग दे सकते हैं जहाँ पर एन एल सी लिमिटेड के हेडक्वार्टर या फिर इनका जॉब होगा। इसके अलावा दोस्तों देख लेते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट बातें एग्ज़ाम के बारे में देख लेते हैं। तो एग्ज़ाम के बारे में उन्होंने बोला हुआ है कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम आपका होगा जो कि ऑनलाइन होगा, और ये टू इयर्स टू आवर्स का एग्ज़ाम होगा जिसमें वन ट्वेंटी टोटल क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें फोर्टी क्वेश्चन जो आएंगे पार्ट वन में वो आएंगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के, जनरल रीजनिंग के, जनरल अवेयरनेस के और डाटा इंटरप्रिटेशन के और इंग्लिश के। वहीं जो पार्ट टू होगा उसमें एट्टी क्वेश्चन आएंगे और ये जो क्वेश्चन आएंगे आपके अकाउंट्स और फाइनेंस डिसिप्लिन से रिलेटेड आएंगे। तो एक अच्छी बात है, यहाँ पर काफ़ी वेटेज दिया जाता है जो भी आप C A C M A M B A में पढ़ाते हैं पढ़ते हैं अपने एग्ज़ाम में उसके बारे में। आगे इन्होंने लिखा है कि जो एक क्वेश्चन होगा वो पर क्वेश्चन वन मार्क्स का होगा और उसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी वन फोर्थ की यदि आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं। एग्ज़ाम दोनों ही लैंग्वेज में होगा, सॉरी यहाँ पर एग्ज़ाम लिखा हुआ है वो सिर्फ इंग्लिश में होगा, हिंदी में एग्ज़ाम में आपका नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा लिखा हुआ है कि आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे अगर आप जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट्स के, वहीं फोर्टी परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे ओ बी सी और S C S T category के कैंडिडेट्स को। इसके अलावा यहाँ पे लिखा हुआ है कि एग्ज़ाम सेंटर आपको अभी नहीं बताया हुआ है इन्होंने कौन कौन सी सिटीज़ में होगा, लेकिन वहाँ पर बोल रहे हैं कि पाँच आपको चॉइस मिलेगी एग्ज़ाम सेंटर बढ़ने की। तो मोस्ट प्रोबेबली दिल्ली एन सी आर में आपका एग्ज़ाम होगा और भी जो बड़ी सिटीज़ हैं इंडिया की सब मेजर सिटीज़ में एग्ज़ाम देखने को आपको मिलेगा इसका, क्योंकि ये एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पी एस यू है। इसके अलावा यहाँ पे लिखा है कि मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, तो आपका सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू कराया जाएगा और उसके बेस पे आपकी मेरिट तैयार होगी। तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि जो पर्सनल इंटरव्यू में कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे वन is to six के रेशो में बुलाए जाएंगे, यानी कि एक वैकेंसी के लिए छः कैंडिडेट्स टोटल यहाँ पर बुलाए जाएंगे। इसके अलावा पे स्केल की बात कर ले तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि बोला हुआ है कि आपका जो स्टार्टिंग में सी टी सी रहेगा वो तेरह लाख चौंसठ हज़ार रुपये का सी टी सी रहेगा। उसमें आपके जो भी अलाउंसेस वगैरह आए हैं वो सब दिए हुए हैं। यहाँ पर डी ए जो मिल रहा है आजकल गवर्नमेंट सेक्टर में वो सेवनटीन पॉइंट टू परसेंट मिल रहा है बेसिक का, तो ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अलाउंसेस मिलते हैं पी एस यू में और गवर्नमेंट जॉब्स के मुकाबले देखा जाए तो यहाँ पर जो अलाउंसेज है वो ज़्यादा ही मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट डेट है इसकी, ये काफ़ी दिन से आया हुआ था नोटिफिकेशन अट्ठारह मार्च से, लेकिन अभी हमने इसके बारे में वीडियो बनाई है और इसकी जो लास्ट डेट है वो सत्रह अप्रैल दो हज़ार बीस है। तो आपके पास अभी काफ़ी सफिशिएंट टाइम है, सात आठ दिन आप इसको भर सकते हैं और एक अच्छी जॉब ले सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं तो इसे ज़रूर भरें, क्योंकि आपको जितने ज़्यादा एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा आपके लिए अच्छा रहेगा और आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। वही फ़ीस की बात कर लेते हैं दोस्तों, जो ओ बी सी और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो फ़ीस रहने वाली है वो eight hundred fifty four rupees रहने वाली है। वहीं S C S T candidates के लिए तीन सौ चौवन रुपये फ़ीस रहने वाली है। तो ये कुछ और बातें थी जो हमने आपको बताई है दोस्तों, बस इसमें और नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। तो उम्मीद करते हैं इसमें, हालांकि ये भी बताया हुआ है कि आपके एग्ज़ाम कब तक हो जाएंगे, तो छब्बीस मई दो हज़ार बीस तक इन्होंने लिखा हुआ है, लेकिन जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो कुछ कह नहीं सकते एग्ज़ाम कब होगा, तो देख लेते हैं उसी हिसाब से अभी चेंज भी हो सकता है इसमें एग्ज़ाम के कुछ डेट में। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी फ्यूचर अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching this video. मिलते हैं नई वीडियो में।